दोस्तों IPL 2024 की सबसे तेज गेंद फेंकने वाले मयंक यादव फिलहाल चोटिल हैं, टीम से बाहर हैं, लेकिन कप्तान KL Rahul ने बड़ी अपडेट दे दी है और लगभग बता दिया है कि कब ये वापस आने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं Aaryaa Sports. बात करेंगे मयंक यादव की कि कैसे KL Rahul ने एक बानगी दी है, कैसे KL Rahul ने बताया है कि मयंक यादव वापसी करने वाले हैं। आप सभी जानते हैं मयंक यादव ने एक सौ सत्तावन दशमलव छह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जो गेंद फेंकी थी वो IPL 2024 की अभी तक सबसे तेज गेंद है। इतना तेज गेंदबाज भारत का, इतना तेज गेंदबाज आया इस IPL 2024 में इंट्रोड्यूस हुआ। ये खबर जब से आई तो लोगों ने इसे हाथों हाथ लिया। मयंक यादव लगातार वायरल होते गए, लगातार फेमस होते रहे, लेकिन फिर चोटिल हो गए और टीम से वो है मैच के दौरान ही बाहर हो गए थे। लेकिन अब KL Rahul ने अपडेट दे दिया है। दरअसल Lucknow Super Giants और Delhi Capitals के बीच जो मुकाबला खेला गया, दिल्ली ने इसको छह विकेट से जीता। उसी मैच के पोस्ट मैच कॉन्फ्रेंस में KL Rahul ने बताया कि मयंक यादव कब वापसी करने वाले हैं।
वह अच्छा महसूस कर रहे हैं, वह अच्छे दिख रहे हैं, लेकिन हम उन्हें जल्दबाजी नहीं करना चाहते। हमें उसके शरीर की रक्षा करने की ज़रूरत है। वह जाने के लिए बेचैन है। यह सुनिश्चित करने की ज़रूरत है कि वापस आने से पहले वह सौ फीसदी फिट हो।
दोस्तों आपको बता दें IPL 2024 में मयंक यादव ने अभी तक तीन मैच ही खेले हैं, नौ ओवर डाले हैं। इन नौ ओवरों में उन्होंने लिए हैं छह विकेट और इकोनॉमी भी इनकी छह की है। तीन विकेट लेकर के चौदह रन देना इनका बेस्ट फिगर है अभी तक आईपीएल में, क्योंकि डेब्यू ही किया था। लेकिन ये Lucknow Super Giants के साथ 2022 से हैं। इससे समझ सकते हैं कि कोई एकदम से नहीं आ गए, जैसे मैक फ्रेशर गर्ग आए हैं दिल्ली की टीम में, वो अचानक से आए, डेब्यू किया, पहले मैच में 50 लगाई। ऐसा मयंक यादव के साथ नहीं है। ये 2022 से टीम में थे, 23 में भी थे, 24 में भी टीम में है, लेकिन अब मौका 24 में मिला है इनको खेलने का और आते ही क्या छाप छोड़ी है। इस सीजन की सबसे तेज गेंद इन्हीं ने फेंकी है, जिसकी जो स्पीड है वो एक सौ छप्पन दशमलव छह किलोमीटर पर आवर की है। दोस्तों लखनऊ को अपना अगला मुकाबला चेन्नई सुपर किंग्स के साथ 19 अप्रैल को खेलना है और देखने वाली बात ये इंटरेस्टिंग होगी कि क्या उस मुकाबले में यहां पर वापसी होती है मयंक यादव की। उम्मीद पूरी है, जैसे कि राहुल ने कहा है, KL Rahul ने कहा है कि वो अच्छे लग रहे हैं, फिट लग रहे हैं, बट वो श्योर होना चाहते हैं कि जब हंड्रेड परसेंट फिट हों तभी वो मैदान में आएं और आकर के परफॉर्म करें। सब कुछ बढ़िया लग रहा है, लेकिन 19 तारीख को जहां तक है इनकी वापसी आप 90% तय मान सकते हैं। हल्का फुल्का अगर कुछ रहता है तो शायद हमें देखने को ना मिले, लेकिन चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ जरूरत तो मयंक यादव की पड़ेगी KL Rahul को। आप कमेंट करके बताइए कि मयंक यादव अधिकतम कितनी स्पीड से इस आईपीएल गेंदबाजी करने वाले हैं। एक सौ छप्पन दशमलव सात किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कर चुके हैं, लेकिन क्या वो एक सौ अट्ठावन को टच करेंगे, एक सौ साठ को टच करेंगे? बड़ा सवाल है। कैपेबल तो हैं, लेकिन क्या कर पाएंगे? आप जवाब दीजिए कमेंट में। वीडियो को लाइक करिए और क्रिकेट और आईपीएल की तमाम अपडेट्स के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए Aaryaa Sports को। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद।